मेरा नाम मनोज राय है। मेरा इस बार TGT मैथमेटिक्स में चयन हुआ है। मेरा रैंक 85 है। मेरा 101 क्वेश्चन सही था और इस बार मेरा वाराणसी में हरिश्चंद्र इंटर कॉलेज मिला है। ये सब कुछ हो पाया SP SAINI SIR को वजह से। मैं इसलिए सर को thank you कहना चाहती हूँ। मैं रोज़ सर को चैनल फॉलो करता हूँ। सर को जितने भी प्लेलिस्ट है ये सब कुछ मैं फॉलो किया और जो जितना भी टेस्ट सीरीज था ये सब कुछ मैं देता हूँ। मैं आपको, आप लोग को ये कहना चाहती हूँ कि आप लोग भी पूरा तरह से जितना भी प्लेलिस्ट है ये सब कुछ फॉलो करिए, लाइव क्लास जरूर अटेंड किए और जितना भी टेस्ट सीरीज सर देना है ये सब कुछ आप लोग देंगे, ये आपको लिए अच्छा होगा। Thank you.
आज हम शुरू करेंगे vector differentiation, gradient, divergence and curl. हम देंगे इस चैप्टर का BASIC CONCEPT और कराएँगे IMPORTANT MCQ। मैं SP SAINI, आपका हमारे इस चैनल पे स्वागत है। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। चलिए समझते हैं सबसे पहले vector differentiation क्या होता है। तो vector differentiation का मतलब है वेक्टर का डिफरेंशियल यानी कि अवकलन। तो वेक्टर फॉर्म हम जानते हैं, आर जो होता है आर, इसे हम पोजीशन वेक्टर या स्थिति सदिश बोलते हैं, वो इस टाइप का होता है, general form X I plus Y J plus Z K, यानी किसी पॉइंट पे पॉइंट, पॉइंट हो तो वहाँ पे अगर एक्स वाई जेड पॉइंट है तो उसका जो वेक्टर होता है, पोजीशन वेक्टर होता है X I plus Y J plus Z. तो ये जो होता है स्केलर फॉर्म में होता है, यानी कि एक्स वाई जेड की टर्म में होता है। तो यहाँ पे scalar variable, variable X Y Z के स्थान पे हम टी का यूज करेंगे, यानी एक्स के स्थान पे जो फंक्शन होगा वो भी टी की टर्म में होगा, वाई के स्थान पे भी टी की टर्म में होगा और जेड के स्थान पे भी टी की टर्म में होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, पूरी इक्वेशन कुल मिला के इस टाइप की बनेगी, यानी इधर आर में होगा और इधर टी में होगा। यानी कि जिस तरह से अगर y is equal to x होता है इस टाइप का, तो हम इसे बोलते हैं y का x के सापेक्ष अवकलन, यानी कि y is the function of x। ऐसे यहाँ पे जो r vector होगा वो कहलाएगा vector r is the function of t, यानी कि t के रूप में वेक्टर। और वेक्टर का हम डिफरेंशियल वैसे ही करेंगे जैसे नॉर्मली करते हैं। यहाँ हम एक और बात बता दें, जहाँ पे आर ये डार्क बना हुआ है तो उसे आप वेक्टर समझे, यानी कि ऊपर वेक्टर का चिन्ह नहीं लगा है तब भी आप उसको वेक्टर समझे। और जहाँ आई जे के के ऊपर भी देखिए कैप नहीं लगे हैं तो वहाँ भी आपको क्या है कैप समझना, क्योंकि आई जे के क्या होते हैं, यूनिट वेक्टर होते हैं और इनके ऊपर हम कैप लगा कर डिनोट करते हैं। अब देखिए नॉर्मली डिफरेंशियल जैसे कि हम करते हैं, तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ, जैसे r is equal to A cos T I plus K A sine T है, हमें इसका नॉर्मली डिफरेंशियल करना है तो टी के रिस्पेक्ट में जैसे करते हैं, D R upon D T, वैसे पूरा होता है D D T of R, जैसे बोलते थे D T D D X of Y, तो ऐसे D D D D T of R vector. तो क्या होगा, कोस टी का माइनस का साइन टी, ठीक है, और आई ऐसे रहेगा। ऐसे यहाँ पे ए साइन टी का ए कोस टी और जे यहाँ पे ऐसे रहेगा। के वाला टर्म नहीं है तो उसे कोई दिक्कत नहीं, तो नॉर्मली जैसा डिफरेंशियल करते हैं वही है। और यहाँ पर देखिए जो सर्किल के प्राचल बिंदु होते हैं, पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट होते हैं, A cos theta A sine theta, यानी एक्स के स्थान पर होता है ए कॉस थीटा, वाई के स्थान पर होता है ए साइन थीटा। तो यहाँ पर देखिए जो समीकरण है हमारे आर वेक्टर वाली, पोजीशन वेक्टर है, स्थिति सदिश है, उसमें देखिए ये रख दिया हमने, तो ये वेक्टर इक्वेशन आ गई सर्किल की। बिल्कुल इसी प्रकार से इलिप्स के प्राचल बिंदु होते हैं A sec theta B sine theta, तो इसमें एक्स के प्लेस पर रखा हमने ए कॉस थीटा, वाई के प्लेस पर रखा बी साइन थीटा, तो ये इक्वेशन हो गई वेक्टर इक्वेशन इलिप्स की। बिल्कुल इसी प्रकार से देखिए पैराबोला के रख दिए और हमने हाइपरबोला के पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट यानी प्राचल बिंदु रख दिए, तो ये वेक्टर इक्वेशन हो गई टी की टर्म में, यानी वेरिएबल स्केलर वेरिएबल टी की टर्म में। तो यहाँ पे देखिए कुछ रूल हैं नॉर्मली जो कि हमें याद नहीं करने, केवल समझने हैं। जैसे derivative of scalar product of vector, यानी दो वेक्टर का स्केलर प्रोडक्ट का डेरिवेटिव क्या होगा। जैसे यहाँ पे वेक्टर ए है, वेक्टर बी है, यहाँ पर देखिए वेक्टर का चिन्ह नहीं लगा, जैसा कि मैंने कहा था कि अगर डार्क बना हुआ है तो उसे समझें कि वेक्टर है। तो ये ए डॉट बी है वेक्टर का, और हमें इसका डिफरेंशियल करना है, तो वही नॉर्मल रूल, जैसे एक का डिफरेंशियल दूसरा ऐसे ही, फिर दूसरा छोड़ के फिर पहले का डिफरेंशियल, लेकिन वहीं पर डिफरेंशियल कर देना जहाँ पे वो रखा हुआ है, ठीक है। बिल्कुल ऐसे ही देखिए क्रॉस प्रोडक्ट का भी सेम वही है, ए का डिफरेंशियल कर दिया हमने, बी को छोड़ दिया और फिर ए को छोड़ दिया बी का, यानी कि फर्स्ट सेकंड से, ठीक है। और इसी प्रकार से अब देखिए ट्रिपल प्रोडक्ट का भी अगर हमारे पास तीन है ए बी सी, तो उनका भी इसी रूल से हमें डिफरेंशियल करना है। तो पहले ए बी सी ये प्रॉपर्टी होती है कि ए बी सी, यहाँ वेक्टर का चिन्ह जरूर मान लें, ठीक है, होता है। अगर यहाँ पर कहीं पे हम वेक्टर नहीं भी लगाते हैं तो आप वेक्टर का चिन्ह समझें, बी क्रॉस सी ये फॉर्मूला होता है। तो देखिए A dot B cross C हमने लगा दिया, फिर वही डॉट वाला रूल जो अभी हमने बताया था वो लगाएंगे। देखिए पहले का डिफरेंशियल, दूसरा ये वाला छोड़ देंगे, फिर पहला छोड़ देंगे, दूसरे का डिफरेंशियल। अब इसमें बी क्रॉस सी में फिर हमने क्रॉस वाला रूल लगा दिया जो अभी हमने आपको बताया था। क्या रूल बताया था कि बी का डिफरेंशियल करना है, प्लस का चिन्ह लगा के फिर सी का डिफरेंशियल करना। अब देखिए ए के अंदर एंट्री कर दी और एक फॉर्मूला ये वाला है, इसकी जगह हम लिख सकते हैं ये। तो यहाँ पर देखिए क्या D upon D T B cross C, तो इसके स्थान पर हम पूरे को ऐसा लिख सकते हैं। इसी तरह से इसके स्थान पर ये लिख सकते हैं और इसके स्थान पर ये लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ट्रिपल प्रोडक्ट भी कर सकते हैं। अब समझिए, समझते हैं देखिए क्रॉस प्रोडक्ट को। तो क्रॉस प्रोडक्ट कैसे करेंगे, देखिए A cross B cross C, तो पहले तो वही रूल लगाएंगे जो अभी हमने दो वाला बताया, यानी कि इसको मान लेंगे बी और इसको मान लेंगे ए। तो पहले कर देंगे, दूसरा छोड़ेंगे, फिर दूसरे करेंगे, पहला छोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए इसमें इस वाले में फिर सेकंड वाला लगा देंगे, जैसे पहले का कर दिया, दूसरा छोड़ दिया, ठीक है, फिर दूसरे करा, पहला छोड़ दिया, ठीक। अब एक ही अंदर क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे, तो इस प्रकार से हम जो है वेक्टर का डेरिवेटिव भी निकाल सकते हैं ट्रिपल क्रॉस प्रोडक्ट का, ठीक है। देखिए अब कुछ हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराते हैं एमसीक्यू। जैसे यहाँ पे the derivative of constant vector is equal to, यानी कि एक कांस्टेंट वेक्टर का डेरिवेटिव क्या होगा। तो जैसा कि हमने बताया था कि जो वेक्टर होता है derivative constant vector, constant vector का मतलब है यहाँ टी के स्थान पर कांस्टेंट होगा, ऐसा जैसे मान लीजिए A I plus B J plus C K, तो यहाँ पर टी ना होके क्या होगा, कांस्टेंट होगा। तो अब हम इसका डिफरेंशियल करें किसके रिस्पेक्ट में, टी के रिस्पेक्ट में करेंगे। तो जब टी के रिस्पेक्ट डिफरेंस करेंगे तो कांस्टेंट का डिफरेंशियल हम जानते हैं जीरो, आई ऐसी रहेगा, इसका भी जीरो और यहाँ पे भी जीरो, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि इसमें आई जे के भी है, तो अब ये इसको हम लिखेंगे जीरो वेक्टर, ठीक। तो इसका राइट आंसर होगा जीरो वेक्टर, जीरो नहीं, अगर आई जे के नहीं होते इसमें जीरो के साथ तो हम इसे जीरो लिखते हैं, हालांकि इसको भी ऐसा लिख सकते हैं लेकिन हम इसको जीरो वेक्टर ही कहेंगे। तो राइट आंसर हो गया इसका A. Question number two, R be the position vector, यानी कि जैसे कि मैंने बताया था डार्क में बना तो आप उसको वेक्टर माने। R be the position vector of a moving particle then velocity v is given by. तो यहाँ पे आपको बता दें कि आर क्या है, पोजीशन वेक्टर है। अगर हम आर का एक बार टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल करेंगे, यानी कि d r upon d t या d d t of vector r, पूरी फुल फॉर्म ये होती है d d t of vector r. तो इसे हम क्या बोलते हैं, वेग बोलते हैं। और इसका हम एक बार और डिफरेंशियल करते हैं, यानी कि d two r vector upon d t square, इसको हम जो बोलते हैं त्वरण बोलते हैं, यानी एक्सेलरेशन बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वेलोसिटी की बात कर रहा है तो वेलोसिटी कौन सी है, ये d r over d t या d r d d t of vector r. Right answer हो गया सी। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री स्क्रीन पे है। क्वेश्चन क्या है, if v is a vector of constant magnitude, v क्या है, वेक्टर तो है लेकिन मैग्नीट्यूड क्या है इसका, कांस्टेंट है, ठीक है। तो इसका मैग्नी वी वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड जो है वो क्या है, एक कांस्टेंट है, यानी कि इसका मॉडुलस जो है वो एक कांस्टेंट है। ये हमें जो है यहाँ पर क्या रखा, कोई कांस्टेंट रखा, कांस्टेंट, ठीक। तो अब देखिए हम यहाँ पे वेक्टर v और वेक्टर v तो हम जानते हैं, इसे ले सकते हैं वेक्टर v का स्क्वायर, यानी कि सिंपली इसको ले सकते हैं we square. जब भी स्क्वायर किया जाता है तो वेक्टर का सिंबल हट जाता है और ये बन जाता है मैग्नीट्यूड, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर हम इसका डिफरेंशियल करें, लेफ्ट में फर्स्ट सेकंड से फर्स्ट ऐसे रहेगा, सेकंड का differential d v O upon d t plus second ऐसे रहेगा, D V upon D T, ना सेकंड का डिफरेंशियल फर्स्ट ऐसे रहेगा, ठीक है। और कांस्टेंट का डिफरेंशियल कितना होता है, जीरो। आप देखिए यहाँ पर आई जे के नहीं है इसलिए इसमें जीरो आ गया, ठीक है। यहाँ पर जीरो वेक्टर नहीं लिखेंगे, तो इसे हम प्लस करेंगे। ए डॉट बी बराबर होता है बी डॉट बी, तो इसे हम ले सकते हैं two D V upon D T, और जो टू है वो जीरो पहुंच जाएगा, तो यहाँ से हो गया V D V upon D T equal to zero. तो राइट आंसर हो गया इसका डी, इसका राइट आंसर हो गया। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर स्क्रीन पे है। A necessary and sufficient condition for a vector U T to have fixed direction. देखिए जब भी डायरेक्शन का जिक्र हो तो उसका मतलब क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। तो a necessary and sufficient condition, vector एक यू एक टी की टर्म में है, लेकिन उसकी जो डायरेक्शन है वो फिक्स है। तो जब डायरेक्शन फिक्स होगी, अगर डायरेक्शन फिक्स नहीं होती तब तो कुछ ना कुछ वैल्यू निकलती है, लेकिन डायरेक्शन फिक्स होने की वजह से उनका जो क्रॉस प्रोडक्ट होगा वो जीरो हो जाएगा। और ये डायरेक्शन का इसमें नहीं होता, मैग्नीट्यूड होता है तो डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। जैसे कि हम एक क्वेश्चन और इसी टाइप का, हाँ ये है देखिए, unnecessary and sufficient condition that vector U T have the constant magnitude, ठीक है। वहाँ पर फिक्स डायरेक्शन नहीं, लेकिन क्या कह रहा है, कांस्टेंट मैग्नीट्यूड है। जब कांस्टेंट मैग्नीट्यूड है तो उसका डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, जैसा कि अभी हमने पीछे निकाल के भी दिखाया था। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स स्क्रीन पे है, छोटा सा क्वेश्चन है। आर वेक्टर हमें दिया हुआ है दिस, देन इसका मॉडुलस निकालना है, यानी वेक्टर आर का मॉडुलस। तो सबसे पहले हम इसका डिफरेंशियल निकालेंगे। First of all we find the differential of this vector. तो नॉर्मली जैसे करते हैं डिफरेंशियल वैसे ही करना, कोस टी का हो जाएगा साइन टी, और यहाँ पे आई ऐसे रहेगा, और यहाँ पे ए साइन टी का हो जाएगा कोस टी, और यहाँ पे जी ऐसे रहेगा, और we constant है, वी टी है तो टी का वन हो जाएगा, और यहाँ पे के रहेगा, ठीक है। अब हम इसका मॉडुलस ले लेते हैं। तो मॉडुलस आप जानते हैं, मॉडुलस का मतलब आई के गुणांक का वर्ग, जे के गुणांक का वर्ग और के के गुणांक का वर्ग। ये हो जाएगा A square sine square T plus V square cos square T plus के वी स्क्वायर। ए ए हाँ यहाँ ए है, यहाँ पे क्या है ए, तो ए स्क्वायर कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट में बचेगा sine square T plus cos square T, इसकी वैल्यू होती है वन, और ये यहाँ पर ऐसी रहा। तो राइट आंसर हो गया यहाँ पे डी, इसका राइट आंसर हो गया। तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए स्क्रीन पे, आर हमें दिया हुआ है और हमें यहाँ पे डबल डेरिवेटिव का मॉडुलस निकालना। तो first of all we find the differentiation of the given function with respect to T. तो टी के रिस्पेक्ट में देखिए हम इसका डिफरेंशियल कर रहे हैं, D R vector upon D T. तो टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल करेंगे तो टी का डिफरेंशियल यहाँ पर वन हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे आई वेक्टर, यहाँ पे टी स्क्वायर का हो जाएगा टू टी और टी का होगा वन, और यहाँ पे जे ऐसी रहेगा, इसी तरह से जो थर्ड वन है इसमें भी देखिए टी का थ्री टी स्क्वायर प्लस के टू टी और प्लस के वन और के यहाँ पर ऐसे रहेगा। तो एक बार और डिफरेंशियल करना चाहेंगे इसका, क्योंकि सेकंड डेरिवेटिव, तो एक बार देखिए नॉर्मली जैसे हम डिफरेंशियल करते हैं वही हम यहाँ पे रूल फॉलो कर रहे हैं। I is a constant, so differential of this function will be zero. तो here t is a scalar variable, तो डिफरेंशियल टी का वन हो गया, कांस्टेंट का जीरो, और यहाँ पर जे। अब इसी तरह से देखिए हम इसका भी डिफरेंशियल करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स टी प्लस के टू और यहाँ पर के। अब जैसा कि हमें दिया है टी is equal to कितना दे रखा है, टी is equal to दे रखा है, तो हम यहाँ पे टी is equal to to रख देंगे, डी टी स्क्वायर, टी के स्थान पर जब दो रखेंगे तो यहाँ तो कुछ होने वाला नहीं है, तो यहाँ हो गया टू जे। जब हम यहाँ पर दो रखेंगे तो छः दूनी बारह और दो हो गया चौदह जे, ठीक है। तो अब हम इसका मॉडुलस ले लेते हैं, तो D two R vector D two square का मॉडुलस, जब मॉडुलस लेंगे तो आई के गुणांक का वर्ग, आई तो यहाँ पे है नहीं, जे गुणांक का वर्ग यानी चार, चौदह का वर्ग होता है एक सौ छियानवे। तो हम इसको सॉल्व करेंगे आएगा टू हंड्रेड, और इसको जब हम स्क्वायर रूट लेंगे तो ये हो जाएगा टेन अंडर रूट टू। तो I think right answer is B. लीजिए आ गया क्वेश्चन नंबर एट। इसमें क्या are necessary A B are constant vector, omega is a constant and R is a vector function of scalar variable t. Scalar variable का मतलब है एक्स वाई जेड तीनों के प्लेस पे टी की टर्म में लिखना, उसे ही हम बोलते हैं स्केलर वेरिएबल टी, ठीक है। अब यहाँ पे जैसा कि मैंने बताया था अगर डार्क है तो उसे आप वेक्टर समझें, जैसे यहाँ भी ये वेक्टर है और यहाँ भी वेक्टर है, तो हमें इसका डबल डेरिवेटिव निकालना है, डबल डिफरेंशियल निकालना। तो देखिए डिफरेंशियल वही सिंपल तरीका जैसे कि नॉर्मली हम करते हैं, टी के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का साइन ओमेगा टी और ओमेगा टी का ओमेगा, ठीक, और कांस्टेंट जो वेक्टर है वो ऐसे ही रहेगा वेक्टर, और प्लस के ये हो जाएगा साइन का कोस ओमेगा टी और ओमेगा टी का ओमेगा, और वी वेक्टर ऐसे रहेगा। तो एक बार और हम डिफरेंशियल कर देते हैं इसका डी टू आर, तो यहाँ पर देखिए ओमेगा पहले से ही है, एक बार और हो जाएगा ओमेगा, तो यहाँ हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर, साइन का हो जाएगा cos omega t vector A. ऐसे यहाँ पे देखिए कोस का हो जाएगा माइनस के साइन और ओमेगा पहले से ही है, एक ओमेगा और आएगा, ये हो जाएगा sine omega t vector V. यहाँ से माइनस को ओमेगा स्क्वायर कॉमन ले लिया और जो ब्रैकेट में बचेगा वो यही बचेगा जो स्टार्टिंग में हमें क्वेश्चन में गिवन है, यानी कि आर वेक्टर, ठीक है। तो इसका जो डबल इसका माइनस इधर आकर प्लस हो जाएगा, D two R vector upon D T square plus के omega square R vector equal to हो गया जीरो। तो यहाँ पे राइट आंसर हो गया सी।
चलिए अब समझते हैं द ऑपरेटर डेल। ये ऑपरेटर क्या होता है? देखिए जो ऑपरेटर डेल, ये उल्टा ट्रायंगल इस तरह का, ठीक है, जो ऑपरेटर डेल है इसी को हम डिफरेंशियल ऑपरेटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Called differential operator. और ये डिनोट किया जाता है I del upon del x, J del upon del y, K del upon del y. देखिए यहाँ पर जैसा कि मैंने पहले बताया था कि यहाँ पर कैप है, आप नहीं भी लगा तो आप समझें इसको, ठीक है। तो symbol del read as del और नेबला, इसको नेबला भी बोलते हैं या डेल बोल दीजिए, दोनों में से कोई भी एक वर्ड यूज कर सकते हैं। और del is a vector operator, इसको क्या बोलते हैं? वेक्टर ऑपरेटर और कॉल्ड डिफरेंशियल ऑपरेटर, इसको डिफरेंशियल ऑपरेटर भी बोलते हैं। अब इस डेल को अगर हम एफ से ज्वाइंट कर दें, यानी कि इस डेल में एफ को मिला दें, देखिए बीच में कोई सिंबल नहीं है, ध्यान रखें, अगर बीच में डॉट लगा देंगे तो वो अलग होता है, अगर डॉट नहीं लिखा तो वो अलग होता है। तो अगर हम इसमें पीछे एफ लगा दें तो इसको हम बोलते हैं gradient, और एफ का मतलब यहाँ पर जो ऊपर वाला है डेल, डेल में यहाँ पे एफ आ जाएगा सामने, तो ये बन जाएगा gradient. और इसे हम क्या पढ़ते हैं? Is called gradient of F in is written as grad F. तो शॉर्टकट में हम इसको gradient पूरा ना बोल के सिंपली ये बोलेंगे ग्रेड एफ। तो ग्रेड एफ का मतलब क्या हो जाएगा? ऑपरेटर एफ, ये डेल एफ, इस तरह से, बीच में कोई सिंबल नहीं है। और इसका मीनिंग क्या है? I del F upon del x, J del F upon del y, K del F upon del z, ठीक है। और देखते हैं हम आगे। अब उसके बाद देखिए एक है डाइवर्जेंस। अगर हम डेल और एफ का डॉट प्रोडक्ट करें, डेल का मतलब ये हो गया जैसा कि अभी हमने बताया, और एफ क्या है, अगर यहाँ पे ये वेक्टर फंक्शन है, वहाँ पर एफ वेक्टर नहीं था, वहाँ स्केलर था। देखिए ज़रा ये ध्यान देने वाली बात है। देखिए यहाँ पे जो एफ है वो वेक्टर नहीं है, एफ क्या है यहाँ पर स्केलर है, तो del F upon del x, ठीक है, मतलब वेक्टर के टर्म में नहीं है, आई जे के की टर्म में, वहाँ यहाँ जो है वो आई जे के की टर्म में है। अगर ये आई जे के की टर्म में है, वेक्टर फॉर्म में है, तो हम देखिए वही रूल लाएंगे, आई वाला आई से, जे वाला जे से, के वाला के से, डॉट प्रोडक्ट लाएंगे तो ये कंडीशन आ जाएगी। This is known as divergence of vector, इसको शॉर्ट में बोलते हैं div F, D I div F, ऐसे शॉर्टकट में ये बोलेंगे। तो यहाँ लिखा is called the divergence of F, full form में क्या बोलेंगे? Divergence of F and written as div F, ऐसे, ठीक है, divergence F. We read as del, कैसे पढ़ेंगे इसको? डेल डॉट एफ और divergence of F. It is clear that divergence F is a scalar. और यहाँ पे एक और बता दें कि इसको सॉल्व करने के बाद जो आता वो स्केलर क्वांटिटी आता है, ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं होता है। अगर हम इस डॉट की जगह क्रॉस लगा दें तो this is known as curl of a vector. Dot कहलाता है डाइवर्जेंस और क्रॉस कहलाता है curl of a vector. F का मीनिंग देखिए यही है जो अभी यहाँ से बताया था, आई के डेल का इसको, हाँ ये है देखिए डेल का मीनिंग ये हो गया और एफ का मीनिंग ये है। अगर हम इसकी क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे तो इस टाइप से आएगा। तो is called curl of F and written as curl F. तो शॉर्टकट में क्या बोलेंगे हम इसको, curl F, C U R curl F, ठीक है, इस तरह बोलेंगे। We read as del cross F, इसको हम पूरा ऐसे ही बोल सकते हैं डेल क्रॉस एफ या शॉर्टकट में कर्ल ऑफ एफ। और हमें कर्ल निकालना तो हम डिटर्मिनेंट की सहायता से निकालें। कैसे निकालेंगे, जैसे मान लीजिए अगर एफ हमारे पास कोई वेक्टर फंक्शन है तो डेल का मतलब ये होता है, एफ का मतलब ये लग गया, और इन दोनों का जो क्रॉस प्रोडक्ट है वो हम निकालेंगे डिटर्मिनेंट की हेल्प से। तो सबसे पहले आई जे के लिखेंगे यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे देखिए आई जे के के कोफिशिएंट ये वाले, और तीसरे बार में यहाँ पर देखिए आई जे के के कोफिशिएंट, और फिर इनको जो सॉल्व करके करने के बाद कर्ल हमारा निकल के आ जाएगा, यानी डेल क्रॉस एफ आएगा। यहाँ पर देखिए दो बहुत ही महत्वपूर्ण कंडीशन है। Irrational vector, a vector F said to be irrational if curl F is equal to zero. कोई भी वेक्टर जो है इरेशनल कहलाता है अगर उसका कर्ल एफ यानी कि डेल क्रॉस एफ निकाले और वो जीरो अगर आता है यहाँ पे डिटरमिनेंट की हेल्प से, तो हम उसे कहते हैं कि ये जो वेक्टर है वो इरेशनल वेक्टर है। और अगर उसका डाइवर्जेंस निकालें यानी कि डॉट निकालें, डेल डॉट एफ निकालें, डाइवर्जेंस निकालें, तो ये कहलाता है solenoidal. Solenoid vector, a vector is called a solenoid vector if divergence F vanishes, that is where divergence F is equal to zero, यानी डॉट प्रोडक्ट जीरो आता है तो उसे हम बोलेंगे सोलेनोइडल, और क्रॉस, क्रॉस प्रोडक्ट आता है तो उसे बोलेंगे इरेशनल। तो चलिए अब हम आर वेक्टर डी टी, ये वाला सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब कराते हैं कुछ most important question of MCQ question, जैसे ग्रेड फाइव अपॉन साई। तो फाइव अपॉन साई बिल्कुल वही जैसे अंश बटे आर का फॉर्मूला होता है वही फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई करेंगे। वैसे तो इसका पूरा ये प्रूफ होकर आता है, प्रूफ होकर मतलब ग्रेड की जगह हम डेल लगाएं और यहाँ पे फाइव अपॉन, अ, साई लगाएं, इसको अलग अलग जब अंश बटे हर से सबका एलसीएम वगैरह लेके करते तब ये आता है। तो आप डायरेक्ट ही इसको अंश बटे हर यानी न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर के रूप में लर्न कर सकते हैं, यानी कि साई का स्क्वायर फाई ऐसे रहेगा, इसका डिफरेंशियल यानी ग्रेड को ऐसा मान सकते हैं जैसे डिफरेंशियल, ठीक है। तो उस तरह से ये फॉर्मूला बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू स्क्रीन पे देखिए, डाइवर्जेंस ऑपरेटर इज डिफाइंड, यानी कि जो डाइवर्जेंस ऑपरेटर है वो किससे डिफाइंड है। डाइवर्जेंस ऑपरेटर से मतलब D I R dive dot operator, यानी कि ये, ठीक है। तो डाइवर्जेंस ऑफ, अगर हमें इसमें बीच में डाइवर्जेंस का मतलब ये हो गया, मैं लिख दिया ये डेल डॉट एफ ये है, ठीक है, इससे तो divergence of del dot F ऐसे है। Divergence of operator is defined at, तो अब यहाँ पर देखिए डाइवर्जेंस ऑफ ऑपरेटर operator is defined scalar function, vector function, any function, none of these. अब देखिए स्केलर फंक्शन का तो हम क्या है, केवल डिफरेंशिएशन करते हैं, डिफरेंशिएट। कैसा स्केलर फंक्शन, जो एक्स वाई जेड के स्थान पर अगर टी की टर्म में लिख देते हैं तो वो कहलाता है स्केलर फंक्शन, और हम उसका क्या करते हैं, डिफरेंशिएट करते हैं, ठीक है। तो इसका डिफरेंस, लेकिन यहाँ पर डाइवर्जेंस ऑपरेटर की बात कर रहा है, यानी इसकी बात कर रहा है। तो ये अगर यहाँ पर जो ये एफ है ये क्या होता है, ये कहलाता है वेक्टर फंक्शन, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं हम, वेक्टर फंक्शन, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। यानी फंक्शन ही वेक्टर फंक्शन होगा तभी ये डाइवर्जेंस यानी कि ये रूल अप्लाई होगा। क्वेश्चन नंबर तीन, if phi is a scalar function, यानी कि यहाँ पर ये क्या है कि स्केलर फंक्शन है, यानी कि एक्स वाई जेड के स्थान में हम टी की टर्म में इसको ले सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये इज द वैल्यू ऑफ, इसमें बतानी कौन सी वैल्यू होगी। तो देखिए इसका मतलब तो होता है I del upon del x, देखिए यहाँ पे मैं कैप नहीं लगा रहा हूँ तो आप समझें क्योंकि कैप लगा, डेल अपॉन डेल वाई और प्लस के के डेल अपॉन डेल, ये होता है डेल। और मैं यहाँ पर अगर डेल फाइव यानी फाइव इसको ज्वाइंट कर दूँ तो इसे मैं लिखूँगा I del phi upon, देखिए इसमें जो है जब डेल फाइव लिखा जाता है बीच में कोई डॉट या वो नहीं लगा, तो डॉट लगा दोगे तो ये बन जाएगा डाइवर्जेंस, ठीक है। तो यहाँ ये डाइवर्जेंस नहीं है, del phi upon del y और प्लस के डेल फाइव अपॉन डेल जेड, ठीक। अगर देखिए इनका डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो I dot I की वैल्यू वन हो जाएगी, और जब हम डॉट प्रोडक्ट करें इनका डॉट डेल फाई, ठीक है, इनका अगर हम डॉट प्रोडक्ट करें तो क्या होगा, आई की I dot I one हो जाएगा, तो ये हो जाएगा D two upon del x two, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे ये फाई है तो फाई ऐसे ही रहेगा, दूसरा वाला क्या हो जाएगा del D del two phi upon del y two, ये हो जाएगा del two phi upon del z two. तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं question number four, A is a constant vector then divergence A. A क्या है, कांस्टेंट वेक्टर, जैसा कि आप जानते हैं कांस्टेंट वेक्टर का मतलब इस तरह का ए वन आई, यानी उसके अंदर टी में टी नहीं होगा, एक्स वाई जेड नहीं होगा, ए टू जे और plus A three K, this is known as constant vector, ठीक है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसका डाइवर्जेंस निकालना, और हम ये डालते हैं ऑपरेटर डेल, क्या होता है I del upon del x plus के J del upon del y plus के के डेल अपॉन डेल जेड, ठीक है। अब देखिए हम इसका डाइवर्जेंस, डाइवर्जेंस ए का मतलब क्या है, डाइवर्जेंस ए का मतलब है ऊपर डेल डॉट ए, ठीक है, यही तो है। अगर हम इसका डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो देखिए I dot I इसकी वैल्यू वन आ जाएगी और यहाँ पे ए, ए का जो डिफरेंशियल करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में तो वो हो जाएगा जीरो, सेकंड भी जीरो हो जाएगा, थर्ड भी जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आई जे के नहीं आ रहा, यानी आई जे के रिमूव हो गया, तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, जीरो वाला। तो ये जीरो ये डार्क वाला यानी इस पर वेक्टर है तो वेक्टर नहीं रहेगा आपके ये वाला, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका बी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स सेवन, तीन क्वेश्चन स्क्रीन पे हैं। डेल क्रॉस डेल फाई, यहाँ पर फाई जो है ये देखिए स्केलर है क्योंकि यहाँ पर देखिए डार्क नहीं बना हुआ, यहीं पर बिल्कुल सेम ये भी है, यहाँ पर ये जो है एफ वेक्टर है, ठीक है। अगर ये है तो क्या होगा, देखो del cross del, del cross del phi, तो डेल, डेल का मतलब क्या होता है, डेल का मतलब होता है I del upon del x plus, plus J del upon del y plus K K del upon del Z, यही तो होता है, ठीक है। और यहाँ पे क्रॉस क्या लगाना है, डेल फाई, डेल फाई का मतलब हो जाएगा I del phi upon del x, phi जो है इसमें जॉइंट किया गया है, देखिए डॉट प्रोडक्ट नहीं है, del phi upon del y plus K K del phi upon del Z. अब देखिए इनका क्रॉस प्रोडक्ट हम सारणी की हेल्प से निकालें तो क्या आएगा, देखिए यहाँ पे आएगा आई, यहाँ पे जे और यहाँ पे के, ठीक है। और देखिए आई जे के जब हम इसमें निकालेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा del upon del x, del upon del J, I J K के coefficient del upon del Z, ऐसे यहाँ पे आ जाएगा del phi upon del x, del phi upon del y और del phi upon del Z. जब हम इसका प्रसार करेंगे तो क्या आएगा यहाँ पे देखिए I dot, तो यहाँ पर this into this आएगा और यहाँ del upon del y, y के रिस्पेक्ट डिफरेंशियल है जबकि यहाँ पर फाई और जेड है, तो यहाँ पर कुल मिला के जीरो हो जाएगा। ऐसे दूसरा वाला करेंगे तो यहाँ पर वो भी जीरो हो जाएगा और तीसरा करेंगे तो वो भी यहाँ पर जीरो हो जाएगा। तो कहने का मतलब आई जे के तो नहीं हटे तो यहाँ पर इसका आएगा जीरो वेक्टर, तो राइट आंसर हो जाएगा बी। यहीं पे जो ये वाला यहाँ पे एफ के स्थान पे वेक्टर फंक्शन है, यहाँ पे स्केलर था, यहाँ पे वेक्टर फंक्शन, यानी कि ये आई जे के के टर्म में है। तो ये जब पहले से आई जे के के टर्म में है तो ये हम डेल है आई यहाँ पर, तो इसका मतलब यहाँ से आई जे के हट जाएगा। जब आई जे के हट जाएगा तो इसका मतलब इसका जो पूरा क्रॉस प्रोडक्ट होगा वो क्या आ जाएगा, जीरो। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका सी। ठीक है, ये अंतर है दोनों में। तो यहाँ पे ये स्केलर है, यहाँ पे ये वेक्टर में, ये ध्यान रखें, इसलिए इसका जीरो हो रहा है। A vector field F is said to be irrational, यानी कोई भी वेक्टर फील्ड जो है इरेशनल कहलाता है। तो इरेशनल कब कहलाता है, जब curl F is equal to zero, यानी डेल क्रॉस एफ की जो वैल्यू अगर जीरो है तो वो फंक्शन इरेशनल कहलाता है।
तो देखिए तीन क्वेश्चन है, एट नाइन टेन और ये अंतिम क्वेश्चन है। तो पहला a vector field F said to be solenoidal. तो कोई भी वेक्टर सोलेनोइडल कब होता है जब उसका डाइवर्जेंस क्या हो, जीरो हो। और वेक्टर आर, आर बराबर दे रखा मोड आर, यानी यहाँ पे ये वेक्टर है where R X I Y J plus Z के, ठीक है। तो ये हमें निकालना है डेल आर। तो इसे निकालने के लिए ये हमें दे रखा है कि किसी वेक्टर का जो मॉडुलस है वो कितना आर, और वेक्टर का मॉडुलस का मतलब होता है, आर का मतलब होता है X I plus Y J plus Z के। और जब हम इसका मोड लेंगे तो क्या आएगा, यहाँ से वेक्टर का चिन्ह हटा दें, मैं इसको दोबारा से लिख देता हूँ, यानी कि आर इज इक्वल टू हो जाएगा under root X square plus Y square plus के जेड स्क्वायर, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हमें ये निकालना है डेल आर। तो डेल का मतलब क्या है, I del upon del X plus J del upon del Y plus K del upon del Z, ठीक है। और यहाँ पे आर का मीनिंग है, आर का मतलब ये पूरा अंडर रूट में X square plus Y square plus K Z square, ठीक। तो अब हम जैसे ही इसके अंदर एंट्री करेंगे तो यहाँ पर देखिए डॉट नहीं है, ये ध्यान रखें डॉट नहीं है, ऐसी है। और जब हम अंदर एंट्री करेंगे तो पहला एक्स के रिस्पेक्ट में इसका पार्शली डिफरेंशियल करेंगे, तो पार्शली डिफरेंशियल आएगा एक्स के रिस्पेक्ट तो आई तो ऐसे ही रहेगा और इसका हो जाएगा वन, ये हो जाएगा two x upon under root में ये पूरा टू एक्स, एक्स का टू एक्स और टू अंडर रूट में ये आएगा X square plus Y square plus Z square, ठीक है, ये आएगा। फिर दूसरा वाला क्या आएगा, जे टू वाई, बिल्कुल सेम यही आएगा। तीसरे वाले में क्या आएगा, के टू जेड और बिल्कुल सेम यही आएगा। तो यहाँ पर देखिए ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा, इसकी जगह हम ले सकते हैं आर, यानी कुल मिला के ये हो जाएगा आई एक्स अपॉन आर, ठीक है। दूसरे वाले में भी बिल्कुल सेम ऐसे ही आएगा, जे वाई अपॉन आर और प्लस के के जेड अपॉन आर, ठीक। तो अब यहाँ से सभी में से आर बाहर ले लेंगे, तो ये जो है ये क्या है, एक्स आई, इसे सिंपली हम लिखेंगे X I plus Y J plus Z K, और आर का मतलब है इसका मापांक, यानी कि ये वाला X square plus Y square plus Z square, और ये हम लिखते हैं इसको आर, इसे ले सकते हैं वेक्टर आर बटे मोड आर, ठीक है, ये ऐसे ले सकते हैं, या ये वाली लाइन मत लिखो, ये वाली लाइन ना भी लिखो तब भी यही है। तो और ये क्या होता है, आर कैप, राइट आंसर हो गया इसका डी। यहीं पे एक और है, A is a constant vector then grad A, अगर ये कांस्टेंट वेक्टर है तो इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो कांस्टेंट वेक्टर, कांस्टेंट वेक्टर का मतलब ए वेक्टर जो है वो हमारे पास इस टाइप का है, A one I plus A two J plus A three K. मैं अलग कलर का ले लेता हूँ, हाँ ग्रीन ले लेता हूँ, ठीक है। देन ग्रेड आर ए, तो इसका हम आर से डॉट निकालो पहले, तो आर से डॉट यानी आर से डॉट निकालेंगे हम, तो आर से डॉट जो आएगा, आर का मतलब होता है ये वाला, ठीक है। और जब हम इसे डॉट निकालेंगे तो आएगा X A one, A one X, या ये आएगा ए टू वाई, आएगा ए थ्री के, ठीक। अब क्या निकालना हमें, ग्रेड निकालना। ग्रेड का मतलब क्या है, ग्रेड का मतलब ये है कि आई यानी इसका हमें एक्स के रिस्पेक्ट डिफरेंशियल करना है, तो ये निकालना हमें grade, G R A grade, और ये आर डॉट ए, यानी कि I del upon del X, तो आई यहाँ पर आई रहेगा, डेल एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो सिंपली हो जाएगा ए वन। ऐसे ही यहाँ पे ये हो जाएगा आई, यानी यहाँ पर आएगा J del upon del Y, Y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो यहाँ हो जाएगा ए टू, यहाँ पर आएगा के के डेल अपॉन डेल, यहाँ पर था ये जेड था, यहाँ पर जेड होगा, ठीक है। तो आई यहाँ पर आएगा I del upon del Z, तो डेल अपॉन जेड वन हो जाएगा, तो यहाँ पर आएगा सिंपली ए थ्री, ठीक है। और ये क्या है, ये है हमारा, शुरू में देखेंगे तो ये वेक्टर है ए वेक्टर, ना है ये हमारा ए वेक्टर, ठीक है। तो राइट आंसर इसका हो गया बी, इसका राइट आंसर हो गया। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पे किया, आप इस तरह से और समझ सकते हैं। आर डॉट ए निकालेंगे, ये आ गया इस तरह से, और फिर ग्रेड का मतलब ये हो गया यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हो गया ग्रेड ये, और आर डॉट ए ये हमने कौन किया गया। अब इनको जब हम अंदर एंट्री करेंगे इसकी, तो एक्स के रिस्पेक्ट डिफरेंशियल करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा वन और या आई ए, और ये क्या है आर वेक्टर, राइट आंसर इसका बी। तो यहाँ पर देखिए हमने दस क्वेश्चन करा दिए, और इससे अगले पार्ट में हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट और एमसीक्यू लेके आएंगे। अगली वीडियो तक के लिए हमारे चैनल बने रहें, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।